हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Patanjali फूड्स की। और gqg ने जो है इसके अंदर बड़ी हिस्सेदारी खरीदी है, तो उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। इसका जब दोस्तों आईपीओ आया था तब सिर्फ हमारा ही चैनल था कि जब इसके ऊपर जो है हम बुलिश थे। पहले इसका नाम जो है रुचि सोया था, रुचि सोया शेयर्स। पीछे हमारे चैनल का नाम लिखोगे तो वो वीडियोस भी अभी भी जो है वो मौजूद है, वो आपको मिल जाएगी। अच्छा खासा प्रीमियम के साथ इसकी लिस्टिंग भी हुई थी। और ये जो है शेयर अच्छा रह सकता है ऐसा लग रहा है, क्योंकि gqg पार्टनर्स ने इसके अंदर जो है मतलब कि gqg ने अच्छी खासी खरीदारी की है, तो वो भी हम चर्चा करेंगे। बिल्कुल आज ही की रिपोर्ट है, इसके ऊपर आप चाहे तो अपनी नज़र बना कर रख सकते हैं और इसके चार्ट के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। एफएमसीजी कंपनी है और हम सब जानते हैं कि आयुर्वेदिक की कंपनी है, इसके प्रोडक्ट भी कुछ जो, कई प्रोडक्ट जो है काफ़ी बेहतर रह सकते हैं और इसकी डिमांड भी अच्छी खासी रह सकती है। और आगे देखें रिपोर्ट क्या है कि शेयर बाज़ार बंद होने से ठीक पहले Patanjali फूड्स को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है कि मंगलवार को करीब तीन बजे जानकारी मिली कि इस कंपनी में एक दिग्गज निवेशक ने बड़ी हिस्सेदारी खरीदी है। प्राप्त जानकारी के अनुसार Patanjali फूड्स में राजीव जैन की gqg पार्टनर्स ने हिस्सा बढ़ाई है और gqg ने इस स्टॉक में जो है 3.3% से हिस्सेदारी बढ़ाकर 11.38% कर दिया है। और ये हम सब जानते हैं कि अदानी ग्रुप के अंदर भी इन्होंने जो है अच्छी खासी खरीदारी की थी और उसके बाद अदानी ग्रुप ने शेयर कई शेयर के अंदर अच्छी खासी तेज़ी भी आई थी। तो ये जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी रिसर्च कर कर अपने इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो ये जो है मतलब कि मीडियम टर्म से लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी बेहतर रह सकता है। आगे हम देखते हैं मार्च 2024 तक उपलब्ध शेयर होल्डिंग पैटर्न के मुताबिक Patanjali फूड्स में gqg पार्टनर्स के दो फंड्स की कुल हिस्सेदारी 11.48% है। साथ साथ दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर भी जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। साथ साथ हम डेली आप शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं तो वो भी आप जरूर देखा करें। उसके अंदर भी ऐसे स्टॉक शेयर करते हैं जिसके अंदर एक आने वाले समय में तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो हमारे चैनल को आप चेक ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। आगे देखते हैं कि इसमें पहला fund gqg partners emerging market equity funds A series है और जिसने इतने शेयर्स यानी कि 9.31% है, और जबकि दूसरा fund gqg partners emerging market equity funds के पास है जो कि ये उसके पास इतने शेयर्स है 78 लाख के आसपास और 2.17% के आसपास के। और दिसंबर तिमाही तक इस कंपनी में gqg पार्टनर्स के पास कुल तीन पॉइंट तीन, तीस परसेंट हिस्सा था। कैसे रहे मार्च तिमाही के बिजनेस अपडेट वो देख लेते हैं। Patanjali फूड्स ने 12 अप्रैल को कारोबारी साल 2024 की चौथी तिमाही के अपडेट जारी किए थे। तिमाही आधार पर कंपनी ने एडिबल ऑयल सेगमेंट्स और फूड और एफएमसीजी सेगमेंट में प्रदर्शन बेहतर किया है। और देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि इंडिया की जो पॉपुलेशन है उस वजह से भी अगर देखें तो ये एफएमसीजी कंपनियां हैं, कुछ अच्छी एफएमसीजी कंपनियां जैसे कि ये Patanjali फूड, वो आने वाले समय में भी अच्छा काम कर सकती है क्योंकि इसका जो डिमांड है वो बढ़ सकती है कहीं ना कहीं, ऐसा लग रहा है। आगे देखते हैं कि एडिबल सेगमेंट, तो भारत में मार्च तिमाही के दौरान एडिबल ऑयल में स्थिरता देखने को मिली। पिछली तिमाही के निचले स्तर के मुकाबले इसमें रिकवरी देखने को मिली है। पिछली तिमाही के मुकाबले चौथी तिमाही में सिंगल डिजिट की ग्रोथ देखने को मिली है। साल दर साल आधार पर वॉल्यूम जो है में भी वॉल्यूम में भी फोर चार से छः परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। और फूड और एफएमसीजी सेगमेंट, तो मार्च तिमाही में स्थिर एबिटा मार्जिन के साथ ही कंपनी ने आठ से नौ परसेंट की आय ग्रोथ दर्ज की है। बिस्किट पोर्टफोलियो में लगातार ग्रोथ जारी है। इसके बिस्किट भी आपने मतलब कि देखे ही होंगे Patanjali के। और चौथी तिमाही में जो है घी और ड्राई फ्रूट्स की बिक्री भी स्थिर रही है। और ये इसके सब के सब इसकी रिपोर्ट है। अब इसके चार्ट के ऊपर चर्चा करते हैं। तो जैसे कि हमने देखा इसका फंडामेंटल काफ़ी बेहतर लग रहा है। अब यहाँ पर जो है चौदह सौ रुपये के आसपास का प्राइस है। आज पाँच परसेंट की तेज़ी थी, वो भी आखिर में देखने को मिली, वो भी हम देखेंगे। ये डेली चार्ट है इसका। अभी जिस लेवल के ऊपर है, अभी ये छोटे से अपने जो है यहाँ पर यहाँ पर एक ये रजिस्ट्रेशन के आसपास है। इसके ऊपर आप चाहे तो अपनी नज़र बना के रख सकते हैं। इन्वेस्टमेंट करना है तो कर सकते हैं, जब भी ठीक लगे तब आप चाहे तो इन्वेस्टमेंट करना है तो कर सकते हैं। अभी चौदह सौ रुपये के आसपास का प्राइस है, कहाँ तक जा सकता है वो भी हम देखेंगे। आज वॉल्यूम भी अच्छा खासा था, इसको भी आप देखें पिछले दिनों के मुकाबले यहाँ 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 देखें तो आज अच्छा खासा वॉल्यूम था। वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो यहाँ पर पहले एक जो है अच्छी खासी तेज़ी आई थी, फिर यहाँ पर सत्रह सौ तक गया था, उसके बाद ये करेक्शन जो आया था उसके ऊपर एक वो खबर आई थी, आप सबको पता होगा शायद। उस खबर के चलते इसके अंदर ये करेक्शन आया, लेकिन फिर यहाँ पर ये संभला, तेरह सौ बारह सौ अस्सी के आसपास सपोर्ट लिया और आज इसके अंदर ये अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली। पंद्रह मिनट का चार्ट जब हम इसका देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट के अंदर पूरे दिन सुस्त कारोबार था, सुस्त कारोबार था बिल्कुल। अगर आप देखें वॉल्यूम कम था, लेकिन जैसे ही ये खबर आई, gqg पार्टनर्स की ताकत ज़रा देखिए आप, जैसे ही ये खबर आई तीन बजे के आसपास अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ इसके अंदर ये तेज़ी देखने को मिली, लेकिन यहाँ पर ये अभी अटका है। तो ये रजिस्ट्रेशन को अगर पार कर देता है चौदह सौ पच्चीस, चौदह सौ पचास को, तो ये पंद्रह सौ से सोलह सौ तक शॉर्ट टर्म में जा सकता है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर, अगर बाजार का भी साथ रहता है तो। डेली चार्ट के ऊपर अब इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन शॉर्ट टर्म के भी देख लेते हैं, लॉन्ग टर्म के भी। यहाँ पर जो है इसके शॉर्ट टर्म के सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर जो है तकरीबन तेरह सौ रुपये से लेकर बारह सौ अस्सी रुपये के आसपास का जोन दिख रहा है। दूसरा सपोर्ट जो है दिख रहा है थोड़ा सा दूर का, वो ग्यारह सौ रुपये से लेकर राउंड फिगर नंबर देखें तो हज़ार रुपये के आसपास का लेवल दिख रहा है। सपोर्ट की बात कर रहे हैं। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आज का जो हाई अगर ये क्रॉस करता है तो उसके बाद ये पंद्रह सौ से सोलह सौ तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। शॉर्ट टर्म की हम बात कर रहे हैं, पंद्रह से बीस दिन की अगर बात करें तो। और लॉन्ग टर्म की बात करें छः से बारह महीने में मुझे ऐसा लग रहा है कि ये दो हज़ार या फिर उससे ऊपर जाने की इसकी संभावना रह सकती है। तो आप चाहे तो इसके ऊपर अपनी नज़र बना के रख सकते हैं और जो भी करें चाहे तो अपना मतलब कि स्टॉप लॉस ज़रूर रखें और एक ही शेयर के अंदर जो है पूरा पैसा ना फंसा दे, पोर्टफोलियो को अपना डाइवर्सिफाई रखे तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है। और ये हम हमेशा कहते हैं, काफ़ी ये मतलब कि एक यूजफुल जो है स्ट्रेटजी रह सकती है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप चाहे तो इसके ऊपर अपनी नज़र बनाकर रख सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.